दोस्तों आज का जो वीडियो बड़ा इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, क्योंकि दोस्तों मैं फर्स्ट टाइम ये वीडियो बना रहा हूँ जैसे सेफ्टी ऑफिसर क्वेश्चन आंसर से रिलेटेड, जो दोस्तों रियल लाइफ से इंस्पायर्ड है दोस्तों ये वीडियो। तो जैसे आप इंटरव्यू में जाते हो तो उसमें ऐसे बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो अक्सर इंटरव्यू में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इसमें मैं सिर्फ टॉपिक ले रहा हूँ h2S, और h2S से रिलेटेड तीस ऐसे क्वेश्चन है जो सिर्फ आपको वन वर्ड में आंसर देना है। और आप ये वीडियो देखने के बाद आपको ऐसे लगे जैसे आप रियल लाइफ में इंटरव्यू दे रहे हो, कैसे एक इंटरव्यूअर जो जो कैंडिडेट है उसको कैसे फंसा दिया, डीपर एंड डीपर जानने की कोशिश करते हैं भाई बंदा, बंदा रट के आया या इसको नॉलेज भी है। तो आइए दोस्तों आपको फॉर एग्जांपल से दिखाता हूँ। जैसे कि आपने आपसे पूछा जाएगा h2S का परमिसेबल एक्सपोजर लिमिट क्या है, फिर आपसे अब उसका जवाब दे दोगे, पूछेगा अच्छा कितने देर के लिए वो परमिसेबल लिमिट रहता है। फिर उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि h2S permissible exposure limit जो होता है वो बताओ, फिर उसका दूसरा नाम क्या है, तो आप बोलोगे h2S REL use होता है। फिर h2S REL use होता है तो फिर TLV TWA क्या है, आप उसका जवाब दे दोगे, बोलेगा अच्छा ठीक है h2S का TLV TWA क्या, फिर उसका डिफरेंस क्या है। फिर उस आपसे पूछा जाएगा STL क्या है, फिर बोलेगा h2S का L T L E L क्या है। फिर उसके बाद सवाल जैसे पूछा गया पंद्रह मिनट के लिए h2S कितना अलाउ है, तो पूछेगा फिर I D L H क्या होता है और कितने देर के लिए होता है h2S का। फिर इस, इसके बाद h2S fire डैमेज में क्या रेटिंग है उसका। फिर उसके बाद आपसे पूछेगा h2S LEL क्या है। फिर उसके बाद आपसे पूछेगा कि h2S ज़्यादातर कहाँ पाया जाता है, फिर आप उसका जवाब दे दोगे तो पूछेगा कि h2S वहाँ ही क्यों पाया जाता है। इस तरह के दोस्तों बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन है जो पूरे तीस क्वेश्चन, इस तीस क्वेश्चन है, इसके साथ साथ और पंद्रह क्वेश्चन है जो आपको लगेगा कि आप रियल लाइफ इंटरव्यू दे रहे हो दोस्तों। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं और देखते हैं कि इंटरव्यूअर कैसे सवाल पूछता है सीरियल बाय सीरियल। तो दोस्तों शुरू करते हैं जहां no copy paste, no time waste, only try to give you information best. तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन जो मोस्ट पूछा जाता है दोस्तों कि h2S का परमिसेबल एक्सपोजर लिमिट क्या है, तो उसका सिंपल आंसर दोस्तों टेन ppm है। सेकंड जो दोस्तों पूछे दोस्तों अगर परमिशन, परमिसेबल लिमिट टेन ppm है तो कितने देर के लिए दोस्तों, जनरल इसका एट आवर्स होता है। फिर जैसे आप एट आवर्स का जवाब दोगे तो पूछेगा यार कि फिर ये h2S permissible exposure limit क्या है, तो दोस्तों इसका क्या दूसरा नाम है, तो उसका दूसरा नाम दोस्तों पीईएल यूज करते हैं। तो दोस्तों फिर आपसे पूछेगा पीईएल, तो, तो दोस्तों पीईएल का दूसरा क्या कोई और टर्म यूज करते हैं पीईएल के लिए, कौन से स्टैंडर्ड के लिए यूज करते हैं इसको, तो आप बोलेगा भाई ओशा स्टैंडर्ड के लिए ये टर्म यूज किया जाता है पीईएल। तो फिर आपसे दूसरा सवाल पूछ देगा कि, कि ओशा क्या है, तो ओशा occupation health and safety administration. तो फिर आपसे दूसरा सवाल ये होगा कि अच्छा ओशा के लिए पीईएल यूज होता है तो क्या कोई ऐसा स्टैंडर्ड है जो पीईएल के दूसरा यूज करे, दूसरा वर्ड यूज करे? जी हाँ दोस्तों, पीईएल की जगह दूसरा यूज होता है आरईएल। फिर आपसे पूछेगा आरईएल क्या होता है, जवाब दो उसका। तो आरईएल का आप जवाब दोगे रिकमेंडेड एक्सपोजर लिमिट। तो फिर आपसे पूछेगा ये रिकमेंडेड एक्सपोजर लिमिट कौन से स्टैंडर्ड के हिसाब से भाई, तो आप उसका जवाब दोगे कि भाई ये N I O S H standard के हिसाब से। फिर आपसे पूछेगा कि एन आई ओ एस एच क्या है, तो national institute of occupational safety and health, ये भी एक ऑर्गेनाइजेशन है अमेरिकन।
फिर आप ये जवाब दे दोगे, फिर इसके बाद अगला सवाल आपसे पूछेगा कि अच्छा ये बताओ T L V T W A क्या है, तो आप इसका जवाब दोगे कि टी एल वी एक थ्रेशोल्ड लिमिट वैल्यू है, टाइम वेटेड एवरेज है। फिर आप इसका जवाब दे दोगे तो फिर आपसे पूछेगा अच्छा ये T L V T W A कितनी देर के लिए होता है, तो दोस्तों ये भी एट आवर्स के लिए होता है। फिर आपसे पूछेगा कि ये जो टी एल वी है टी डब्ल्यू ए ये कौन से स्टैंडर्ड के हिसाब से दोस्तों, तो दोस्तों इसका आंसर है ए सी जी एच अमेरिकन कॉन्फ्रेंस। बाकी जो दोस्तों आप कमेंट्स करके इसका आंसर बताइएगा। ये हो गया। फिर आप जब इसका आंसर दे दोगे तो फिर आपसे पूछेगा कि भैया एस टी एल क्या होता है, शॉर्ट टर्म एक्सपोजर लिमिट। जब आप इसका जवाब दे दोगे तो अगर फंसाना चाहे इंटरव्यू तो फिर आपसे पूछेगा कि अच्छा एस टी एल कितने देर के लिए होता है, तो भैया पंद्रह मिनट के लिए एस टी एल यूज़ होता है, शॉर्ट टर्म एक्सपोजर लिमिट। फिर आप जब इसका जवाब दे दोगे तो इंटरव्यू इसलिए पूछ सकता है अच्छा बताओ एच टू एस कितना देर पंद्रह मिनट के लिए कितना पीपीएम अलाउड है, जनरली की बात कर रहा हूँ, बाकी कम लेस हो सकता है, लेकिन जनरली जो पूछा जाता है पंद्रह मिनट कितना अलाउड है, तो आप बोलोगे फिफ्टीन पीपीएम अलाउड है। जब आप फिफ्टीन पीपीएम जवाब दे दोगे फिर वो आपसे पूछेगा आईडीएलएच का नाम सुना आपने, हाँ sir, immediate danger to life and health means इतना आ, हो कि इंसान इमरजेंसी में भाग सके। तो आप इसका जैसे जवाब दोगे तो फिर पूछेगा एच टू एस का आईडीएलएच कितना है, तो दोस्तों एच टी एच का I D L H hundred P P M होता है। फिर आप जब इसका जवाब दे दोगे तो फिर आपसे पूछेगा अच्छा बताओ एच टू एस फ्लेमेबल है या टॉक्सिक है, तो दोस्तों ये बोथ आता है। फिर इसके बाद आप इसका जवाब दे दोगे तो फिर आपसे पूछेगा अच्छा बताओ एच टू एस का फायर डायमंड का क्या रेटिंग आता है, तो आप बोलोगे जनरली फोर आता है। तो पूछेगा फोर क्या होता है, उसका थोड़ा और एक्सप्लेन करो। तो दोस्तों एच टू एस का फोर जो होता है दोस्तों it means ये होता है कि फायर का जो रेटिंग है वो भी फोर है और हेल्थ का रेटिंग है वो भी फोर है, ये पूछना चाह रहा है इंटरव्यूअर। फिर आपसे पूछेगा दोस्तों कि अच्छा बताओ एल ई एल कितना है एच टू एस का, तो बोले आप बोलेगा फोर पॉइंट थ्री। फिर पूछेगा अच्छा फोर पॉइंट थ्री है तो बताओ इसका यू ई एल कितना है एच टू एस का, तो फोर्टी सिक्स परसेंट है। जब आप ये बता दोगे तो अच्छा बताओ इसका एक्सप्लोसिव रेंज क्या होता है एच टू एस का, दोस्तों four point three to forty six percent इसका एक्सप्लोसिव रेंज होता है। जब आप इतना जवाब दे दोगे तो दोस्तों और भी आपसे पूछेगा, अगर पूछना चाहे तो पूछा अच्छा बताओ एच टू एस मेनली कहाँ फाउंड होता है, तो सीवेज में फाउंड होता है, बहुत सारे नेचुरल गैस प्रोसेस में भी होता है, लेकिन जो जनरली जो रियल लाइफ में सीवेज के अंदर ज़्यादा पाया जाता है। अब जब सीवेज में पाया जाता है तो आपसे पूछेगा अच्छा बताओ एच टू एस हेवियर है और लाइटर है, तो इसका जवाब है दोस्तों हेवियर है, एयर से हेवियर है एच टू एस। तो जब हेवियर है तो पूछा जाएगा अच्छा बताओ कि कौन से जगह पे ज़्यादा पाया जाता है, बॉटम में, अगर कन्फाइन स्पेस में जा रहे हो तो बॉटम में पाया जाता है या लोअर में, तो दोस्तों इसका जवाब है मोस्टली बॉटम में, ज़मीन के नीचे में, क्योंकि हेवियर होने की वजह से नीचे ज़्यादा पाया जाता है इन कंपेरिजन टू मिडल और अपर पार्ट्स के। जब आप इसका जवाब दे दोगे दोस्तों तो फिर आपसे पूछेगा अच्छा बताओ एच टू एस का कोई अदर नाम भी है, और दोस्तों बहुत सारे आठ दस नाम होते हैं, जैसे सोर गैस हो गया, और इसके ऊपर मैंने एक अलग से एक डिटेल वीडियो बनाया जो आपको यहाँ से मिल जाएगी दोस्तों, आप देख सकते हो कि क्या क्या कहा जाता है। फिर उसके बाद दोस्तों आपसे और सवाल पूछा जाएगा कि अच्छा बताओ एच टू एस को क्या कहा जाता है दोस्तों? सिंपल से हाइड्रोजन सल्फाइड कहा जाता है। फिर इसके बाद दोस्तों आपसे पूछा जाएगा H2S का कलर कैसा हो दोस्तों? H2S जो होता है कलरलेस गैस होता है दोस्तों। और लास्ट बट not least दोस्तों H2S का स्मेल है क्या, उससे स्मेल से पता कर सकते हैं दोस्तों? जी हाँ, पता कर सकते हैं, लेकिन वेरी लो कंसंट्रेशन में। लेकिन इसका H2S का अपने नाक पे भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि इसका फर्स्ट स्टेप जो होता है अगर इंसान को डैमेज करने का, उसका सेंस के जो सूंघने की शक्ति होती है उसको भी डैमेज कर देता है, तो इसलिए इसके भरोसे नहीं रह सकते। और वैसे भी कम कंसनट्रेटर में रोटन एग का स्मेल देता है दोस्तों। I hope दोस्तों वीडियो, वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो इस तरह की वीडियो के लिए आप कमेंट्स कीजिए, और जो भी इस फील्ड में तैयारी कर रहे हैं सेफ्टी के लिए उसको आप शेयर भी कर सकते हैं। और चैनल पर नए हैं तो दोस्तों तो लाइक और शेयर करते जाइए। और वीडियो कैसी लगी?